नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं वो आपको हमेशा के लिए टेंशन फ्री कर देगी। दोस्तों आज का ज़माना है ऑनलाइन पेमेंट का, ऑनलाइन बैंकिंग का, और सारे जो पेमेंट फीचर है अब ऑनलाइन ही हो गए हैं। हम भी अपने फ़ोन के अंदर अपने कंप्यूटर लैपटॉप से ही ऑनलाइन पेमेंट करते हैं। तो दोस्तों आप भी अगर ऑनलाइन पेमेंट का आप सहारा लेने लग गए हैं, चाहे वो पेटीएम है या दूसरी इस तरह की पेमेंट्स ऐप है या नेट बैंकिंग है, तो आपको भी ये डर ज़रूर बनता होगा कि कहीं हमारा पर्सनल डाटा जो भी बैंकिंग से रिलेटेड है या कुछ भी अपना जो पर्सनल डाटा है वो कहीं इधर से वहाँ ना हो जाए, चोरी ना हो जाए। तो इस तरह की टेंशन आपके मन में हमेशा बनी रहेगी। दोस्तों वो बननी ज़रूरी भी है क्योंकि आजकल साइबर क्राइम इतना बढ़ता जा रहा है कि उसको हम कितना भी अपने फ़ोन को सिक्योर कर लें, कभी ना कभी हमारा डाटा चोरी होने का डर लगातार बना रहता है। तो यहाँ मैं आपको एक एक ऐसी तरीका बताऊंगा, एक ऐसी तरकीब बताऊंगा जो बहुत ही सिंपल है, आपको अपने फ़ोन में अपने कंप्यूटर में करनी है। वो आप हर हफ्ते भी कर सकते हैं या हर महीने भी एक बार आपको करना है और मुश्किल से तीस सेकेंड का ही वो काम है। ये काम करके आप अपने जो टेंशन है उसको आप फ्री कर सकते हैं। अपने आपके मन में जो भी दुविधा बनी रहती है कि आपके कहीं पर्सनल डाटा चोरी ना हो जाए, इस तरह का जो भी पेमेंट से रिलेटेड या आपका बैंकिंग से रिलेटेड है, तो उससे बचने के लिए ये एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, अपने फ़ोन के अंदर आप जो गूगल की सेटिंग है, गूगल की सेटिंग में आपको जाना पड़ेगा। तो आप देखिए यहाँ से भी आप जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तो आप जो हम टैब जो यूज़ करते हैं इनकॉग्निटो टैब, तो यहाँ पे आप टैब वाले फीचर्स गूगल में ब्राउज़र पे जाइएगा, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे तो देखिए इस तरह का एक, ये मेरा नेट ऑफ है इसलिए आपको ये दिख रहा है। तो मैं देखिए ये ऊपर आपको तीन लाइनें नज़र आएगी। यहाँ पर देखिए ये तीन लाइनें जब आपको दिखेगी, आपको यहाँ तीन लाइनों के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। आप नेट ऑन कर सकते हैं, मेरा नेट ऑफ है अभी इस टाइम। तो देखिए तीन लाइनें आएगी, उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, ठीक है। सेटिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, ठीक है। ये बहुत ही खास एक फीचर होता है जिसको सभी लोगों को यूज़ करना चाहिए। तो देखिए प्राइवेसी एंड जैसी सिक्योरिटी के ऊपर आप जाएंगे तो पहला नंबर का जो ऑप्शन आएगा क्लियर ब्राउजिंग डाटा। तो यहाँ पर सब लोग ये समझते हैं कि जो ब्राउजिंग डाटा जो हम सर्च कर रहे हैं उसको ही सिर्फ डिलीट करता है। जी नहीं, इसके अंदर एक Cookies होती है, जो Cookies थर्ड पार्टी की जो जासूस करने वाली छोटी सी फाइल होती है वो हमारे फ़ोन के अंदर स्टोर हो जाती है। तो यहाँ आकर हमें ये देखिए Cookies एंड साइट डाटा, तो यहाँ पर आपको टिक करके और ये क्लियर डाटा पे टच कर देना है। इससे होगा क्या, जो भी आपके फ़ोन के अंदर जो Cookies, जो थर्ड पार्टी जो स्पाई जो काम करती है, जासूसी का जो काम करती हैं, वो यहाँ से डिलीट हो जाएगी। दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर जो डाटा चोरी कर होने का जो डर बना होता है वो इन Cookies के थ्रू ही होता है, चाहे वो किसी भी साइट या किसी भी थर्ड पार्टी ऐप्स के थ्रू आपके फ़ोन के अंदर स्टोर की गई हो। तो आपको यहाँ गूगल के अंदर सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स के अंदर आपको ये ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी का, और उसके अंदर Cookies का आपको ये ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको आकर ये सारा डिलीट कर देना है। उसके बाद जैसे आप ये डिलीट कर देंगे आपके फ़ोन के अंदर जो भी Cookies स्टोर हो चुकी होंगी अभी तक वो सारी डिलीट हो जाएगी और आप टेंशन फ्री हो जाएंगे कि आपका डाटा कहीं बाहर तो चोरी ना हो जाए, जैसे कि बैंक से रिलेटेड या कुछ भी पर्सनल आपका डाटा हो। तो दोस्तों आपको ये काम हर हफ्ते करना है या आप हर महीने का नियम बना लीजिए, लेकिन आप ये जो Cookies है इनको ज़रूर अपने फ़ोन से डिलीट कीजिए। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि हम इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं। और घंटी का निशान जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारा नोटिफिकेशन भी मिलता रहे और ये बहुत फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।